कोरोना वैश्विक महामारी के खिलाफ देश व्यापी लोगडाउन को आज नव दिन हो रहे हैं इस दोरां आप सभी ने जिस प्रकार अनुशाचन और सेवा भाव दोनों का परिचे दिया है वो अभूत्पुर्व है शासन प्रशासन और जनता जनारदन ने मिलकर इस्थीती को अच्छे ढंग से समालने का भरपूर प्रयास किया है आपने जिस प्रकार 22 मार्च रविवार के दिन कोरोना के खिलाप लड़ाई लड़ने वाले हर किसी का धन्यवाद किया वो भी आज सभी देशों के लिए एक मिसाल बन गया आज कई देश इसको दोहरा रहे हैं जनता करफ्यू हो गंटी बजाने थाली बजाने का कारकम हो इन्होंने इस चुनावति पुन समय में देश को इसकी सामुहिक शक्ति का एसास कराया यह भाव प्रगट हुआ कि देश एक होकर कोरोना के खिलाप लड़ाई लड़ सकता है अब लॉकडाउन के समय में देश की आप सभी की यह सामुहिक्ता चरितार्थ होती नजर आ रही है साथियों आज जब देश के करोडों लोग घरों में हैं तब किसी को भी लग सकता है कि वो अकेला क्या करेगा कुछ लोग यह भी सोच रहे होंगे कि इतनी बड़ी लड़ाई को वो अकेले कैसे लड़ पाएंगे कि यह प्रश्ण भी मन में आते होंगे कि कितने दीन ऐसे और काटने पड़ेंगे कि साथियों कि लोग डाउन का समय जरूर है हम अपने अपने घरों में जरूर है लेकिन हम मैंसे कोई अकेला नहीं है एक सो तीस करोड देश्वास्यों की सामुईक शक्ति हर व्यक्ति के साथ है हर व्यक्ति का संबल है समय समय पर देश्वास्यों की इस सामुईक शक्ति की व्राड़ता इसकी भव्यता और इसकी दिव्यता की अनुभूति करना आवश्चक है साथियों हमारे यहां माना जाता है कि जनता जनार्दन इस्वर का ही रूप होती है इसलिए जब देश इतनी बड़ी लड़ाई लड़ रहा हो तो ऐसी लड़ाई में बार बार जनता रूपी महा शक्ति का दिराट स्वरूप का साक्षात करते रहना चाहिए यह साक्षात का हमें मनोबल देता है लक्ष देता है और उसकी प्राप्ति के लिए उर्जा भी देता है हमारा मार्ग और अधिक स्पष्ठ करता है साथियों कोरोना महामरी से फैले अंदकार के बीच हमें निरंतर प्रकाश की और जाना है जो इस कोरोना संकट से सबसे ज़्यादा प्रभावित है हमारे गरीब भाई बहें उन्हें कोरोना संकट से पैदा हुई निरासा से आशा की तरफ ले जाना है इस कोरोना संकट से जो अंदकार और अनिश्चित्ता पैदा हुई है उसे समाप्त करके हमें उजाले और निश्चित्ता की तरफ बढ़ना है इस अंदकार मैं कोरोना संकट को पराजित करने के लिए हमें प्रकास के तेज को चारों दिशाओं में फैलाना है और इसलिए इस संडे पांच एप्रिल को हम सब को मिलकर को कोरोना के संकट के अंदकार को चुनोती देनी है उसे प्रकाश की ताकत का परीचे कराना है इस पांच एप्रिल को हमें एक सो तीस करोड देश्वासियों की महा शक्ति का जागरन करना है एक सो तीस करोड देश्वासियों के महा संकल्प को नई उचाईयों पर ले जाना है पांच एप्रिल रभीवार को रात नौ बजे मैं आप सबके नौ मिनिट चाहता हूं द्यान से सुनिएगा पांच एप्रिल को रभीवार को रात नौ बजे गर की सभी लाइटे बंद करके घर के दरवाजे पर या बालकनी में खड़े रहकर नौ मिनिट के लिए मुम्बत्ती, दिया, टॉर्च या मोबाइल की फ्लेश लाइट जलाएट मैं फिर कहूंगा मुम्बत्ती, दिया, टॉर्च या मोबाइल की फ्लेश लाइट पांच एप्रिल को रात को नौ बजे नौ मिनिट तक जरूर जलाएट और उस समय यदि घर की सभी लाइटे बंद करेंगे चारों तरब जब हर व्यक्ति एक-एक दिया जलाएगा तब प्रकास की उस महाशक्ति का एसास होगा जिसमें एक ही मकसद से हम सब लड रहे हैं यह उजागर होगा उस प्रकाश में उस रोष्णी में उस उजाले में हम अपने मन में यह संकल्प करें कि हम अकेले नहीं है हम अकेले नहीं है कोई भी अकेला नहीं है एक सो तीन एक एकी सब्सक्राइब कि संगल्प के साथ कृत संगप है कि साथियों है मेरी एक और रातना है इस ऐसंगल के समय इसी कि उसक्राइब कि इखटा नहीं होना है प्लाष्टों में गलियों में या महलों में नहीं जाना है अपने घर के दरवाजे बालक ही से ही इसे कर रहा है सोशल डिस्टंसिंग को किसी भी हाथ में तोड़ना नहीं है कोड़ना की चेन तोड़ने का कि इसलिए कि पांच एप्रेल रभिवार को कि आप नव बजे को अक्केले बैठ कर कि अबहरतिक रस्मरण कीजिए एक सो तीट विश्वास्यों के चहरों कीजिए एक सो तीट क्रोल विश्वास्यों के सामुई का इस महासक्तिक आएसास कीजिए कि हमें संकट की जीतने का आत्म विश्वास भी हमारे यहां कहां हो द्रद्वान आरिया न अस्ति उत्साह प्रम प्रम सब्सक्राइब सब्सक्राइब प्रहस्य लोकेशो न किंचित अप्री दुल्लभम यानि हमारे उत्साह हमारी स्प्रिट से बढ़कर के दुनिया में कोई फोर्स नहीं होता है कि दुनिया में ऐसा कुछ भी नहीं है जो हम इस ताक्ष से हासिद न कर पाए करूंगा कर दो